नमस्कार, आप livecities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। देखिए, बिहार की सियासत में नीतीश कुमार के राजनीतिक तौर पर पलटने की चर्चा खूब होती है, लेकिन हाल फिलहाल के एक बयान की बात करें या सरकार द्वारा उठाए गए एक कदम की बात करें तो उसे भी इसी संदर्भ में जोड़कर देखा जाता है। हम उस बयान की चर्चा जरूर करेंगे, लेकिन उससे पहले एक सवाल कि क्या नीतीश कुमार ने ऐसा बीजेपी के दबाव में किया? क्या बीजेपी के बार बार प्रयास करते रहने के बाद नीतीश कुमार ने यह कदम उठाया? क्या बीजेपी के बार बार दबाव बनाने से, फोर्स करने से नीतीश कुमार एक बार फिर से पलट गए? ये तमाम बातें हम अपने आप से नहीं कह रहे हैं, बल्कि नीतीश कुमार पर एक बार फिर से बड़ा बयान दिया गया है और यह बयान दिया है उन्हीं के पुराने साथी और फिलहाल बीजेपी से राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी। सुशील कुमार मोदी ने नीतीश कुमार को कई सारी बातें कही हैं। सबसे पहले तो हम आपको यह बता देते हैं कि मामला क्या है और किस मामले पर सुशील मोदी ये कह रहे हैं कि नीतीश कुमार ने बीजेपी के दबाव में आकर ऐसा कदम उठाया है। मामला जुड़ा है sharab bandi kanoon से और sharab bandi kanoon को लेकर आपने देखा था कि नीतीश कुमार ने काफी पहले यह कहा था कि जो लोग पिएगा वो मरेगा। विधानसभा में भी नीतीश कुमार ने सबके सामने कह दिया था कि जो जहरीली शराब बिहार में पिएगा, चूंकि sharab bandi kanoon लागू है, मनाही है, फिर भी अगर शराब पी रहा है और मर रहा है तो हम उसकी मदद कैसे कर सकते हैं। लेकिन उसके कुछ ही दिनों बाद नीतीश कुमार एक और बयान देते हैं, कहते हैं कि जहरीली शराब से मरने वालों के आश्रितों को हम मुआवजा देंगे, उनके साथ हमारी सहानुभूति है। अब नीतीश कुमार के इसी बयान को पलटने के तौर पर देखा गया और कहा गया कि sharab bandi kanoon को लेकर नीतीश कुमार का जो पहले स्टैंड था उस स्टैंड से हटे हैं और उन्होंने अब नई घोषणा कर दी है। और इसी घोषणा पर जब सरकार अब मुआवजा देने लगी है तो उस पर सुशील कुमार मोदी ने सबसे पहले तो ग्राफिक्स के माध्यम से समझाते हुए यह लिखा है, बोर्ड लेटर में आप देख पा रहे होंगे बीजेपी का लोगो भी लगा है इस पर, जो शराब पिएगा वो तो मरेगा ही। यह नीतीश कुमार का बयान है जिसे उन्होंने कोट किया है। उसके बाद लिखते हैं, जहरीली शराब से मरने वाले आश्रितों को मुआवजा भाजपा के दबाव में। उसके आगे यदि आप ना देख पा रहे होंगे तो हम आपको पढ़कर बताते हैं। उन्होंने लिखा है कि भाजपा के लगातार दबाव बनाने पर राज्य सरकार ने जहरीली शराब से मरने वाले 38 लोगों के आश्रितों को 4-4 लाख मुआवजा देने का निर्णय लिया, जबकि ऐसे मामले में 500 से ज्यादा गरीबों की जान जा चुकी है। इसके अलावा पिछले साल जहरीली शराब से मोतिहारी नवादा में बड़ी संख्या में लोगों के मरने के बाद संवेदनहीन रुख अपनाते हुए पीड़ित परिवार को साफ मुआवजा देने से मना करते हुए कहा था, जो पिएगा वो मरेगा, जो पिएगा वो मरेगा वाले कठोर रुख से नरम पड़े मुख्यमंत्री। तो एक कटाक्ष के तौर पर सुशील कुमार मोदी ने लिखा भी है और दूसरी बार भी लिखते हैं। देखिए, एक और ग्राफिक्स आपको हम दिखाते हैं, सुशील मोदी द्वारा ही ट्वीट किया गया है। इसमें इन्होंने आरोप लगाया है कि मौत के आंकड़े भी छिपाए। इसके अलावा लिखते हैं कि शराबबंदी संबंधित 4 लाख मुकदमे वापस लेकर आम माफी दे सरकार। इसके बाद जहरीली शराब से मरने वालों में 90% लोग दलित, पिछड़े और आदिवासी परिवारों के थे। पुलिस ने उन्हें डरा धमकाकर प्राथमिकी दर्ज नहीं कराने दी और ना शवों को पोस्टमार्टम होने दिया। तब अनुग्रह राशि के लिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट अनिवार्य नहीं बनाया जाना चाहिए।
इसके बाद लिखते हैं कि sharab bandi kanoon के तहत जो 4 लाख से ज्यादा मुकदमा दर्ज हैं उन्हें वापस लेकर सबको आम माफी दी जानी चाहिए। आम माफी से 1000 गरीबों की रिहाई होगी और अदालतों पर मुकदमों का बोझ काफी हद तक कम होगा। मुआवजा के लिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट की शर्त हटाई जाए, यह भी सुशील मोदी ने साफ लिखा है। आपको पता है कि नीतीश कुमार ने जब यह ऐलान किया था कि शराब पीकर मरने वालों के आश्रितों को अब मुआवजा दिया जाएगा, उस दौरान कुछ शर्तें रखी गई थी और उन शर्तों में पोस्टमार्टम कराना भी शामिल था। अब इसे लेकर ही सुशील मोदी ने तंज भी कसा है और बड़ा आरोप लगाया है, इसके साथ ही मांग भी की है। अब सरकार पर उन्होंने आरोप कई सारे लगाए हैं, लेकिन सबसे बड़ा आरोप यह है कि आंकड़ा जो है वो छुपाया गया सरकार की ओर से। अब आपको पता है कि सरकार ने आश्रितों को जो है, जो जहरीली शराब पीकर मरे हैं उनके आश्रितों को मुआवजा देना शुरू कर दिया है। ऐसे में सरकार की ओर से जो मुआवजा दिए जा रहा है उसके आंकड़े में सुशील मोदी ने कहा कि देखिए इसमें गोलमोल है, मरने वालों में से दलित समुदाय के और अति पिछड़ा आदिवासी लोग ज्यादा थे और उनको डरा धमकाकर पुलिस पोस्टमार्टम नहीं कराने दी। तो ऐसे में बड़ा आरोप और बड़ी बात सुशील मोदी का यह कहना है कि जब मौत ज्यादा संख्या में हुई तो आंकड़ों को छुपाया क्यों गया, और आंकड़े जब बताते हैं, मेरे ख्याल से 38 के आसपास जो आंकड़े हैं वो सरकार के हैं, और उसके बाद सुशील मोदी का आरोप है कि इतने से ज्यादा संख्या में लोग मरे हैं। तो ऐसे में सुशील मोदी ये भी कह रहे हैं कि नीतीश कुमार ने बीजेपी के दबाव में आकर ही यह बयान दिया और अपने उस बयान से कहीं ना कहीं पलट गए जिसमें उन्होंने कहा था कि जो पिएगा वो तो मरेगा ही, लेकिन बाद में नरम पड़े और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बीजेपी लगातार नीतीश कुमार पर दबाव बना रही थी। क्या यह सच है? जवाब जरूर मिलेगा सुशील कुमार मोदी को। बने रहें livecities के साथ। यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें। धन्यवाद।